सो स्टार्ट कर रहे हैं अनदर वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। तो प्रीवियस लेक्चर के को फिनिश करने के बाद जब हम अगले टॉपिक पे आ रहे हैं, आज का टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और स्टूडेंट को फिर अगेन ये कॉम्प्लिकेटेड लगता है। तो आज हम पढ़ेंगे एलिमनी, मतलब डाइवोर्स होने के बाद जब हस्बैंड और वाइफ का डाइवोर्स हो जाए, और यहाँ पर मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ स्पाउस। क्या वर्ड यूज कर रहा हूँ? स्पाउस, क्योंकि आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मेल और फीमेल की पता चले हस्बैंड ही वाइफ को एलिमनी देता है क्या। अभी हम यहाँ पे स्पाउस के बारे में बात कर रहे हैं। तो जनरली तो वैसे ही होता है कि हस्बैंड की प्रॉपर्टी को अगर अब वाइफ तो रही नहीं तो एक्स वाइफ या एक्स स्पाउस कह लें, तो अगर कुछ एलिमनी मनी दी जाती है तो अमेरिकन गवर्नमेंट उसके ऊपर टैक्स की लायबिलिटी को इंपोज कर देती। पर ये इतना कॉम्प्लिकेटेड पड़ता है और एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन आना है, किसी ना किसी पॉइंट में आपको देखने को मिल जाएगा। और जब मैंने आपको ग्रॉस इनकम समझाई थी पहले डे पे, तो उस ग्रॉस इनकम में मैंने ये वर्ड भी दिखाया था, alimony is your ordinary course of alimony कौन देता है? जो पर्सन के पास प्रॉपर्टी होती है, हस्बैंड अगर काम नहीं करता हो, वाइफ काम करती हो, हस्बैंड हाउस चोर्स के मतलब घर के कामकाज करता हो, तो फिर वाइफ को देना पड़ेगा। पर ऐसा होता नहीं है ना जनरली। कोई ऐसा सुना है कि आपने वो, अगर आपने इंडियन मूवी देख ली हो का और की, उसमें अर्जुन कपूर वाइफ का रोल प्ले करता है और कौन सी हीरोइन थी वो, क्या नाम था उसका, करिश्मा कपूर की सिस्टर का नाम क्या है, करीना कपूर। तो वो वाला सिचुएशन को अगर अलग कर दिया जाए तो नॉर्मली हस्बैंड को ही क्या करना पड़ता है, अलिमनीज मनी पे करना पड़ता, तो टैक्स लगेगा सर उसके ऊपर। तो यहाँ पर एक ईयर का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, किसका? ईयर का। तो सर ईयर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो आप देखिए कुछ लाइन अंडरलाइन करने लायक है यहाँ पर। For divorce executed before 2099, 2019, क्या वर्ड लिखा है? The divorce executed before 19, alimony and separate maintenance payment are gross income to the recipient. अब मैं आपसे पूछता हूँ, क्या ये प्रोविजन 2023 के लिए रिलेवेंट है या नहीं है? आपको क्या लगता है कि सर 2019 के पहले अगर तलाक हो गया तो खत्म हो जाना चाहिए, पढ़ने की क्यों जरूरत है? कई बच्चे ऐसा सोच सकते हैं। अब इररिलेवेंट कुछ लिख रहे हैं कि सर इररिलेवेंट है ये तो सर 2019 में खत्म हो गया प्रोविजन। किसको लगता है कि रिलेवेंट नहीं है वो जरा लिखे जरा सर not relevant, क्योंकि मैंने भी आंसर नहीं दिया फाइनल। मैं तो देखना चाहता हूँ कि आप छोटी-छोटी बातें मैं ऐ-, ऐसे ना पढ़ाऊं तो आप खुद अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं।
सो सर बिल्कुल रिलेवेंट है, 2019 में तलाक हुआ है, एग्जीक्यूटेड बिफोर 2019, लेकिन पेमेंट तो हो सकता है ना कि 2023 में भी मिल रहा हो, 2000 क्योंकि ऐसा तो नहीं 2019 के बाद पेमेंट नहीं मिल रहा है। तो पेमेंट नहीं, उन्होंने क्या मेंशन किया, डाइवोर्स एग्जीक्यूटेड बिफोर 19, इसका मतलब डाइवोर्स एग्जीक्यूटेड आफ्टर 29, और वहाँ पे भी देखो एक बिफोर लिखा है, बिफोर 19, ये बिफोर वर्ड ही किलिंग है कई बार। For the divorce executed before 19, मतलब 19 में तलाक हुआ तो टैक्सेबल की एग्जम्प्ट? हम्म, 19 में डाइवोर्स हुआ, 19 में बिफोर लिखा है ना, तो सर जब बिफोर लिखा है तो 2019 में तलाक हुआ तो एग्जम्प्ट हो जाएगा ना, नो टैक्स, ये बात ध्यान रखना। 18 और 19 में ही कंफ्यूज करेंगे आपको एमसीक्यू में, तो ये इसके ऊपर स्पेसिफिक दे दिया before 2019। Alimony and separate payments are gross income to the recipient and deductible by the payer. Husband क्यों नहीं लिखा सर यहाँ पे? ये भी तो हो सकता है हस्बैंड लिखना चाहिए था सर, अगर सिर्फ मेल को ही देना चाहिए था तो लॉ तो लॉ है भैया, नहीं तो वो क्या लिखते हैं, मेल कैंडिडेट का नाम लिखते हैं ना, उन्होंने लिखा पेयर, तो एलिमनी कोई भी दे, पेयर को उसकी डिडक्शन मिल जाएगी अपनी ग्रॉस इनकम में, वो उसको एक्सपेंडिचर मानेगा। और साफ लिखा फॉर डाइवोर्स एग्जीक्यूटेड, मैंने इस लाइन को यहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन कर दिया बिफोर और आफ्टर दोनों। After 2018 alimony is non deductible to the payer and not includable in the gross income of the recipient. Sir अब हमको याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई टेंशन के सवाल नहीं है इसमें। लेकिन ये प्रोविजन बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, लॉट्स ऑफ क्वेश्चंस ऐसे आएँगे जो आपको आपके माइंड को थोड़ी सी तकलीफ देंगे, अभी आपको समझ में आ जाएगा। सबसे ज्यादा पूछा जाने वाला पॉइंट यही है, child support. Child support payment and any part of alimony payment designated as a child support, red अक्षर में मेंशन कर दिया है, नॉट डिडक्टेबल। सर हस्बैंड और वाइफ थे, उनका एक छोटा किड भी था, हस्बैंड ने वाइफ को तलाक दे दिया, यूएसए में बहुत होता है, साथ में बच्चे भी हैं, तो बच्चे के सपोर्ट के लिए वो हर महीने कुछ पेमेंट कर रहा है, ये ना तो डिडक्टेबल है ना ही टैक्सेबल है। ये बात आप याद रखना, ना ही डिडक्टेबल है और ना ही टैक्स। जब डिडक्टेबल नहीं है पेमेंट करने वाले के लिए, तो रिसीव करने वाले के लिए क्या नहीं है, टैक्सेबल नहीं है, पहली बात। उसके बाद if the divorce और separate instrument specified payment of both alimony and child support and only partial payments are made, then the partial payment are considered to be child support until the obligation is fully paid. Any excess is treated as alimony. वो ये कहना चाहते हैं कि सर एक एग्रीमेंट हुआ था हस्बैंड और वाइफ के बीच में कि मैं तुम्हें अलिमनी भी दूँगा और चाइल्ड सपोर्ट भी दूँगा। एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल से आप बताना कि हम क्या आप सोच पा रहे हैं कि नहीं सोच पा रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए हम एक्सेल पे कुछ लिख लेते हैं, थोड़ा साइज बड़ा कर देते हैं। एलिमनी डिसाइड हुई thirty thousand dollar per year देंगे, कोर्ट ने डिसाइड किया, और बोले चाइल्ड सपोर्ट पंद्रह हजार देंगे। सामने वाले ने लमसम आपको थर्टी नाइन थाउजेंड पे कर दिया, टोटल पेमेंट। एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आया MCQ, thirty nine thousand taxable, fifteen thousand taxable, twenty four thousand taxable और जीरो टैक्सेबल। जरा आंसर आंसर देना अपने अपने। कितना सिंपल सी बात कही, पाँच सेकंड में आंसर यूँ बटन दबना चाहिए, पास होने वाले स्टूडेंट का बटन यूँ दबना चाहिए तुरंत, कोई डिलेमा नहीं सर। ईयर ऑफ डाइवोर्स मान लेते हैं एग्जीक्यूटेड बिफोर नाइनटीन। अपने मतदान का उपयोग करें। चार पार्टियाँ आपके सामने हैं, एक उनचालीस हजार वाली, पंद्रह हजार वाली, चौबीस हजार वाली और जी आपको वोट देना है। वोट देने में काहे की शर्म? हम्म सर प्रोविजन क्या बोलता था कि अगर एक एग्रीमेंट है कि हम अलमनी भी पेमेंट करेंगे और चाइल्ड सपोर्ट का भी पेमेंट करेंगे, तो अगर पार्शियल पेमेंट होता है, अब मैं डिक्टेट कर रहा हूँ, इंटरप्रिटेशन सिखा रहा हूँ, अगर पार्शियल पेमेंट होता है तो पहले अमाउंट चाइल्ड सपोर्ट में कंसीडर किया जाएगा और उसके बाद, उसके बाद जो पेमेंट है वो अलमनी माना जाएगा। तो सर सिंपल सी बात थी, जब पहले चाइल्ड सपोर्ट में करना है तो थर्टी नाइन माइनस फिफ्टीन कर दो, तो सर चौबीस हजार क्या है, अलमनी है, और यहाँ पर आपका चौबीस हजार आंसर करेक्ट है। बताइए इतना सा सोचने में क्या था? Alimony is twenty four thousand. कुछ बच्चे लिख रहे हैं तीस हजार, वासु गोविंदा जोशी पच्चीस लिखते लिखते चौबीस पे आ गए, ज्योति सिंह उनचालीस हजार और जीरो, सचिन तेंदुलकर जीरो, निर्भय झा जीरो। क्या सोच के लिखे थे आप जीरो? हम्म? अरे जीरो वाले बताओ बेटा, फिर जब तुम डाउट पूछने आओगे कि सर ये क्वेश्चन नहीं बना, फोटो खींच के भेजोगे मेरे को, तब मैं क्या जवाब दूँगा आपको, जब आप यही नहीं बता पा रहे हो। बताइए निर्भय झा और सचिन तेंदुलकर, नाम पूरा नहीं पता इसलिए सचिन बोल रहा हूँ, क्या सोच के जीरो लिख दिया आप लोगों ने? जीरो तो आंसर हो ही नहीं सकता। तो अलता भलता भी नहीं खेलना है कि सर कुछ भी देना है आंसर, नोटा पे बटन नहीं दबाना। ये नोटा था, ये क्या था, इसको बोलते हैं नोटा।
मैंने क्या बोला था यहाँ पे, कितना अमाउंट अलमनी के रूप में टैक्सेबल होगा, बस इतनी सी बात करी थी। आप उसमें इतने में कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं थी सर। सिंप्लीफाई, बहुत सिंपल लैंग्वेज में पढ़ाते हैं। मैं बार बार बोल रहा हूं आपसे, TAXATION को जितना सिंप्लीफाई करोगे ना उतना आपके लिए आसान है, ज्यादा डिफिकल्ट करना नहीं है इसको। ठीक है सर, दो एग्जांपल आपने समझा दिए। अब सर क्या यहां पर कोई लिमिट है क्या? कोई लिमिट नहीं है, जितना भी लिमिट मिलेगा, ऐसा कहीं एक्ट में नहीं लिखा है कि सर दस हजार बीस हजार। तो वासु जी आप क्या लिख रहे हैं सर, टैक्सेबल रिसीव, हाँ टैक्सेबल केवल ट्वेंटी फोर थाउजेंड होगी इन our previous example. तो प्रोविजन क्या था सर, if the divorce और सेपरेशन, अब पूरा पूरा प्रोविजन पढ़ें, if the divorce और separation instrument specified payment of both the alimony and child support and only partial payment are made, then the partial payments are considered to be child support until the obligation is fully paid off. चलिए प्रीवियस एग्जांपल में पंद्रह हजार वो बात हुई थी, तीस हजार वो बात हुई थी, है ना। तीस हजार अलमनी होगी, पंद्रह हजार चाइल्ड सपोर्ट होगा। केवल बारह हजार रुपए का पेमेंट किया, how much is taxable, जल्दी बताओ फटाफट। सर बारह हजार की पेमेंट की केवल। बेटा बटन दबना चाहिए तुरंत, एक सेकंड भी नहीं लगना चाहिए ऐसा वर्ड सुन के। ऐसा वासु बारह लिख रहे हैं, आंतनु दत्ता बारह लिख रहे हैं, निर्भय जीरो लिख रहे हैं, बाकी कुछ नहीं लिख रहे हैं। बाकी बोले चल रही बढ़िया कहानी, संडे ठंड लग रही, बारिश हो रही सो चंडीगढ़ में तग, तगड़ी, है ना। बेटा जीरो टैक्सेबल होगा, अभी तो बोला ना, until the obligation is fully exhaust. क्या आप हिंदी को भी एक्सप्लेन करें, इससे सरल हिंदी किसी को आती हो तो बता देना यार मेरे को। मातृभाषा में इनकम टैक्स पढ़ाने वाला व्यक्तित्व हूं मैं, इतनी सिंपल लैंग्वेज में मैंने क्या बोला, एनी एक्सेस, उन्होंने क्या लिखा है, partial payment are considered to be child support until the obligation is fully paid. तो सर अभी ऑब्लिगेशन पूरा कहां पेड हुआ? आपने बोला पंद्रह चाइल्ड सपोर्ट होगा, तीस अलमनी होगा, सामने वाले ने बारह ही पे करें तो बारह चाइल्ड सपोर्ट मान लेंगे, तो child support is not deductible और not taxable. क्यों नहीं समझ पा रहे हो? हम्म, आगे बढ़ जाते हैं। सिंपलीफाई, सिंपल, सिंप्लीफाई लैंग्वेज में हमने डिस्कस किया। अब सर चाइल्ड सपोर्ट के साथ साथ कुछ कंडीशन डाली, ओ सॉरी अलमनी में उन्होंने कुछ कंडीशन डाल दी, बोले payment in made in cash और कैश इक्विवेलेंट ही होना चाहिए। मतलब सर मेरे पास, अ, मतलब एक हस्बैंड है, उसके पास सपोज that Rolex की वॉच थी, वाइफ बोली अब मैं जा रही हूं, तुम्हारी याद आएगी तो घड़ी देखूंगी, बोले ले जाओ रोलेक्स की घड़ी।
कोई टैक्स देना पड़ेगा क्या? नहीं देना पड़ेगा। तो payment is made in cash और इक्विवेलेंट, ना रोलेक्स घड़ी की कीमत की डिडक्शन मिलेगी और ना ही जो वाइफ को रोलेक्स की घड़ी मिली है उसको टैक्सेबल, कोई टैक्स देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि साफ लिखा है कि क्वालिफाइड पेमेंट एलिमनी को तभी माना जाएगा जब वो कैश में हो। तो पहला पॉइंट क्लियर हो गया sir. Payment is received by और on behalf of the spouse under a divorce और सेपरेशन एग्रीमेंट। बाई और बिहाफ, वाइफ ने बोला कि जो पेमेंट है वो मुझे मत देना, मेरी माताजी को दे देना, क्योंकि तुम्हारे और मेरे बीच में मेरी माताजी आ गई हैं, तो अब मैं माताजी के पास जा रही हूँ, उनको हर महीने आप पांच हजार डॉलर दे देना, ठीक है। तो माताजी को क्या करना पड़ेगा आपको, माताजी को जो पेमेंट दिया है उसके ऊपर भी टैक्स लग जाएगा, क्योंकि ये it is behalf of spouse है और अंडर द एग्रीमेंट है। वेरी इंपॉर्टेंट बात है ये। अब मुझे बताइए, एग्रीमेंट में कोर्ट में डिसाइड हुआ फाइव थाउजेंड डॉलर। अब अमेरिका में कल्चर बड़ा अच्छा है, मतलब अच्छा क्या है, बड़ा मॉडर्न वो है, वो डाइवोर्स के बाद भी फ्रेंड रह लेते हैं, हस्बैंड वाइफ डाइवोर्स के बाद भी दोस्त हैं। तो अब डिसाइड हुआ कि सेवन थाउजेंड डॉलर की पेमेंट करनी पड़ेगी और फोर्टीन फरवरी फिर से आ गया और हस्बैंड और वाइफ बोले चलो फिर से अपन पुरानी ता-, यादें ताजा करते हैं और एक फ्रेंडशिप मीटिंग करते हैं, और यहाँ पर हस्बैंड ने थ्री थाउजेंड पेमेंट कर दिया। बताइए कितना टैक्स देना पड़ेगा एज एलिमनी, सेवन थाउजेंड या टेन थाउजेंड? आंसर लिखना बेटा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये मैं आपको बुक का एग्जांपल दे रहा हूँ, मेरा नहीं एग्जांपल कि सर ये क्या बोल रहे हो आज आप, कि हस्बैंड वाइफ का तलाक हो गया, कोर्ट ने बोला सात हजार डॉलर देना है, और फिर आ गई फोर्टीन ऑफ फरवरी और दोनों जो पुराने हस्बैंड वाइफ थे वो वापस फिर से एक डेट पे चले गए और वहाँ पर थ्री थाउजेंड और पेमेंट कर दिया हस्बैंड ने। तो ये बात ध्यान रखिए कि टैक्सेबल एलिमनी सेवन थाउजेंड ही होगी, टेन थाउजेंड नहीं होगी, पहली बात। अभी सर थ्री थाउजेंड का क्या करना है, वो गिफ्ट में पढ़ेंगे, वो गिफ्ट टैक्स पढ़ेंगे, गिफ्ट में पढ़ेंगे, गिफ्ट क्या टैक्सेबल होता है नहीं होता, अभी बात, अभी वो एज पर थ्री थाउजेंड एलिमनी नहीं है, इतना ध्यान रखना, क्योंकि साफ मेंशन है payment is received by और on behalf of spouse under a divorce और separation agreement. There should be a separation agreement. Example of payment made on the behalf of the payee spouse include mortgage payment, rent payment, medical cost, education, सारी चीजें। तो कई स्टूडेंट है ना चाइल्ड सपोर्ट को एजुकेशन समझ लेते हैं, ध्यान रखिए, क्वेश्चन करते समय आपको यही वर्ड के ऊपर फोकस करना है सर, चाइल्ड सपोर्ट। किसके ऊपर फोकस करना है? चाइल्ड सपोर्ट। और सेकंड वर्ड सेपरेशन एग्रीमेंट के अंदर जो भी दिया जाएगा वही एलिमनी है। Apart from agreement whatever amount is paying by the paid by the former spouse, ex spouse will not consider as a alimony money. Getting my point? Now let's move on further. The payer spouse is not liable for any payment after the death of the payee spouse. So death हो गई तो फिर तो एलिमनी का कॉन्सेप्ट ही नहीं है, भले ही उसके बिहाफ पे कुछ भी पेमेंट करो। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि वाइफ की डेथ हो गई उसके बाद भी उसके बिहाफ पे मदर को पेमेंट किया जा रहा है, तो after death whatever payment paid by the ex spouse will not consider as a alimony money. The spouse must not file joint return with each other. That's a brilliant point. The spouse must not file joint return with each other. मतलब उन्होंने एक बात बोल दी है कि अगर डाइवोर्स हो गए, क्योंकि एलिमनी के लिए कॉन्सेप्ट क्या है, there will be a divorce, और कभी भी जॉइंट रिटर्न कभी भी एक्स लोग फाइल नहीं कर सकते। तो उन्होंने बोला कि spouse must not file joint return with each other. Condition ही यही है कि वो एक दूसरे के साथ में जॉइंट रिटर्न फाइल नहीं करते हो तभी एलिमनी जो पेमेंट किया गया है वो टैक्सेबल होगा। नहीं करना चाहिए जॉइंट रिटर्न, है ना। और एक और इंपॉर्टेंट बात है, the spouse aren't member of the same household when the payment is made. The requirement is apply only if the spouse are legally separated under the decree of divorce or separate. मतलब एक घर में भी नहीं रहते हों वो, उन्होंने भी लिख दिया कि उनका जो प्रिंसिपल हाउस है वो अलग होना चाहिए। Aren't the member of the same household, मतलब वो अलग हो चुके हों, डाइवोर्स हो चुका हो, लीगली सेपरेटेड हो चुके हो, लीगली सेपरेटेड, तब जाकर एलिमनी मनी जो भी पेमेंट की जाएगी, divorce executed before 19 will be taxable in the hand of receiving spouse. Getting my point? यहाँ पे कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो सर इतना सी बात के ऊपर क्यों ना तीन चार आप लोगों का एक नॉलेज चेक कर लिया जाए कि आप इतना भी पढ़कर अप्लाई कर पाते हो कि नहीं। कुछ तीन चार बेसिक क्वेश्चंस मैंने डाले हुए हैं, तो उसको हम जरा समझने की कोशिश करते हैं कि बिल्कुल बेसिक लेवल पर आपका माइंड एप्लीकेशन कैसे है। सो, जाते हैं हम हमारे एलएमएस में, एक सेकंड ना, जो नए ज्वाइन किए हैं समझ में आया आज का लेक्चर के नहीं? थोड़ा सा 20-25 मिनट जो पढ़ा है, हम्म, नया तो नहीं है, मतलब कुछ ज्यादा उसमें टेक्निकल पार्ट, पार्ट नहीं था।
चलिए पाँच क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन सबको आंसर देना है, बहुत सरल है। ये क्वेश्चन डालने का एक बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि मैंने जनरली बच्चों को पढ़ाते समय एक ऑब्जर्व किया कि बच्चे लोग ये एक्सेप्ट वर्ड में बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं, ये एक्सेप्ट, इसीलिए इस क्वेश्चन को मैं समझाने जा रहा हूँ, because I want to help you to understand the multiple choice question also. कि सर जब भी हम एमसीक्यू सॉल्व करें, ये एक्सेप्ट वर्ड आपको एग्जाम में अगर 100 क्वेश्चन आएँगे तो 15 क्वेश्चन में देखने को मिलेगा। अभी स्टूडेंट एक पास हुई है, उससे कल मैं बात कर रहा था टेलीफोन पे, तो जब जनरली जब बच्चे पास होते हैं और एग्जाम देके आते हैं तो मैं उनसे बात करता हूँ ताकि ताजा ताजा उनको याद रहे। तो बोले सर एक्सेप्ट वाले क्वेश्चंस बहुत आते हैं। तो अब क्वेश्चन क्या बोल रहा, all of the following of are requirement for payment to alimony, ये सारी रिक्वायरमेंट है एक्सेप्ट इनको छोड़कर। चलिए आंसर दीजिए, 22 23 बच्चे 21 बच्चे जितने भी बैठे हैं, सोचो आराम से। एक्सेप्ट लिखा, टेक्निकल क्वेश्चन इतना आसान नहीं है ये, एक्सेप्ट वर्ड को ही पहचानना सीखना पड़ेगा। देखो आंसर अलग अलग आना शुरू हो, सारे ही आंसर आ गए। एक ने ये दे दिया सी बी ए बी, तीनों तीन तो आंसर आ गया, कोई डी भी लिख दो बेटा, तो चारों ही टिक करके देख लेते हैं। यहां पर एक लाइन ये भी है, 90% जनता बी के साथ में। ऑल, अब तो सर कंडीशन पढ़े, all of the following are requirement of payment to be alimony. तो वो आपसे बोलना चाह रहे थे कि सर कि सारी रिक्वायरमेंट्स अलमनी की हो सकती है एक्सेप्ट ये छोड़कर। तो बस एक बच्चे ने आंसर दिया sir payment can be made in cash और प्रॉपर्टी, और प्रॉपर्टी भी तो लिखा है, वो क्यों नहीं हो सकता? अब वो can not को ध्यान नहीं दे रहे कई लोग, जो बी लिख रहे हैं ना वो can not word के ऊपर फोकस ही नहीं कर रहे हैं। अब जो बी वाले आंसर दे रहे हैं, अभी मैं, मैं मौका दे रहा हूं, या सर ए और बी में से कोई आंसर है, आप हिंट दे, हिंट दे रहे हो, मैं आपको सिखा रहा हूं बेटा पढ़ना, अभी आपको पढ़ना भी नहीं आया है सही तरीके से। कैन नॉट को पढ़, पढ़ा ही नहीं आपने। अब आ-, एक बच्चा डी पे भी आ गया।
चलो एक पोल खेलते हैं आप लोगों के साथ में, मजा आने लगा आजकल मेरे को पोल पोल खेलने में। पता चल जाता है क्लास में कितने बच्चे, कितने लोगों को ए लगता है और कितने लोगों को बी लगता है। सर ए और बी के आपने पोल बना दिए, मैं देखना चाहता हूँ ए और बी में से एक आंसर सही है। लॉन्च हो गया पोल, अपने मत का उपयोग कीजिए फटाफट। मैं जरूर चाहता था कि कुछ लोग बी भी आंसर दें, कुछ चाहता था। अब अभी तक तीस परसेंट वोटिंग हुई है। अब आप देख रहे हो आपको एक्सेप्ट पढ़ते नहीं आता है। क्लास में चालीस साठ परसेंट बच्चों को एक्सेप्ट का मतलब नहीं पता है, साठ परसेंट बच्चों को, ये बड़ी कमाल की बात है। और अभी दस परसेंट तो चुनाव में भाग ही नहीं लेना चाह रहे हैं। जल्दी आंसर दे दो बेटा, इतना समय नहीं है, इससे ऐसे लगेगा छह महीने में हमारा TAXATION का क्लासेस होगी। मैं वैसे ही बहुत डिटेल पढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है, बट जो रिकॉर्डिंग देखेंगे उनको अच्छा लगेगा ये, क्योंकि 2023 के अकॉर्डिंग नई बैच है, तो जून जुलाई के आसपास जो बच्चे सारी रिकॉर्डिंग्स लेंगे दैट उनके लिए ज्यादा बेनिफिशियल होगा। आंसर दे दो, बाकी आठ लोग क्या सोच रहे हैं बेटा, दो बटन दबाने में दिक्कत आ रही है। हम्म, समय, समय को एक मिनट ग्यारह सेकंड, एग्जाम में भी इससे मैं समय भी देख रहा हूँ, एक मिनट चौदह सेकंड हो चुके हैं। अब सोचो आप अगर एग्जाम में ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही नहीं कर पाओगे आप, कॉन्फिडेंस ही नहीं है कई बच्चों में। चलिए, तो कुछ बच्चों ने आंसर नहीं दिया, एंड कर देते पोल। बेटा आंसर ए ही सही है। अब आपको एक्सेप्ट मतलब समझना पड़ेगा। जो पहली सारी जनता बी वाली थी ना, वो एक्सेप्ट का मतलब समझे। क्या लिखा बेटा वहां पे, हम्म, क्या लिखा था, एक सेकंड। हम्म, क्वेश्चन में आपको ये लिखा था कि all of the following requirement of payment to except property में कहां दे सकते हैं, कहां पढ़ लिया आपने प्रॉपर्टी में देने को, सिर्फ कैश में लिखा है। और ये can not भी तो हो ही नहीं सकता बेटा, payment can not be transfer of service, यही एक्सेप्ट। मैं बार बार बोल रहा हूं, अगर आप uscpa के स्टूडेंट हैं तो आप ऑडिट पे पास नहीं हो पाओगे अगर आपको एक्सेप्ट वर्ड वाले क्वेश्चंस करते नहीं है। मैं बोल रहा हूं आपके पचास परसेंट क्वेश्चन गलत होंगे, एडवांस में समझ लो, पहले से बोल रहा हूं। आपको ये एक्सेप्ट वाले वर्ड से के क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा। एक्सेप्ट मतलब इनको छोड़कर, ये कंडीशन नहीं हो सकती, और वहां पे कैनॉट लिखा था। अगर पेमेंट Can be may be transfer of service ये होता तो ये वाला सही हो जाता। पता है can not को वर्ड, अगर can not word में अकेले हटा दूं ना यहां से तो बी आंसर सही हो जाता, फिर ए और बी तो कॉन्ट्राडिक्ट हो जाते ना, दो तो आंसर हो नहीं सकते, तो फिर यहां से मुझे प्रॉपर्टी हटाना पड़ता। तो देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में they have choice, वो किसी भी प्रकार के क्वेश्चंस बना सकते हैं। वो ऊपर लिख देते payment must be in cash, तो फिर ये, ये वाला क्वेश्चन ये, ये होता ही नहीं, और वो नीचे can not word हटा देते तो बी आंसर हो जाता। That's why मैंने आपको बोला कि ये एक्सेप्ट वर्ड वालों को बहुत ध्यान से आपको समझना पड़ेगा। चलें सर इसको लॉक करके अगले क्वेश्चन पे बढ़े। अगेन एक्सेप्ट, चलिए अगेन मौका। यहां पे भी उन्होंने एक्सेप्ट दे दिया है। बेटा यहां इंग्लिश का इंटरप्रिटेशन आपका स्ट्रांग होना चाहिए। Your language interpretation should be very, मैं हमेशा कई बार टिप मेरा वीडियोस देखना, मैं बोलता हूं टिप टू पास इंटरनेशनल, उसमें एक वर्ड हमेशा मेरा रहता है, बेसिक्स फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग होने चाहिए, पहली चीज अगर आपको बड़ा कोई प्रॉफिट, और दूसरा your technical interpretation skill should be very very strong. दो बच्चों ने आंसर दिया है, आपको प्रोविजन पता है, पता है, लेकिन आप यहां लैंग्वेज में कंफ्यूज हो रहे हो। Each of the following would be one of the requirement for payment of alimony under instrument executed after 1984 but before 19. तो उन्होंने ये तो बोल दिया कि एलिमनी जो है वो बिफोर 19 है, तो क्या कंडीशन होनी चाहिए इस कंडीशन को छोड़कर? अभी पढ़ाई थी लास्ट लाइन, दक्षेश दलवेडी डी, कई बच्चे ए, कुछ बच्चे आंसर ही नहीं दे रहे। चलो एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जगह मैं आपको यहाँ पे दो आंसर देता हूं, या तो बी आंसर सही है या डी सही है। मेरे को तो पता है, मुझे कितने लोगों को बी लगता है, जरा वो पोल में पार्टिसिपेट लें। बी के यस, मैं सिर्फ केवल एक ही ऑप्शन दे रहा हूं, बी और डी है ना। यहाँ पे मैं आपको एक और ऑप्शन दे रहा हूं, मैं देखना चाहता हूं क्लास में कितने किस प्रकार के बच्चे बैठे हैं। तो अभी आप देखिए, थोड़ा इंटरनेट स्लो है।
दो ही आंसर सही है, दो नहीं एक ही आंसर सही है। शुरू हो जाइए आंसर देना। मैं तो स्पीड भी देखता हूँ कितनी जल्दी आंसर देते हैं क्लास में बच्चे। 38% पार्टिसिपेंट ने आंसर दिया है, मतलब यहाँ क्लियरिटी नहीं है लोगों को। तो प्रोविजन आप लोगों को क्लियर है, पता है आप लोगों को प्रोविजन बेटा क्लियर है, लेकिन अब मैं समझ गया कि इस क्लास में लैंग्वेज में इशू होने वाले बहुत सारे बच्चे हैं। मतलब अगर 50% पार्टिसिपेट वो दे रहे हैं, चलो एक डेढ़ मिनट का तो समय देना चाहिए, अभी 40 सेकंड हुए हैं। ओहो हो, 57% लोगों को पता है बस, बाकी 50 तो बाकी आंसर नहीं दे रहे हैं समय के हिसाब से। तो अगर इसका answer B would be the current correct answer. क्या था सर इसमें? कुछ ऐसी टेक्निकल बात ही नहीं थी। जब मैंने आपको बताया कि ज्वाइंट रिटर्न फाइल करेंगे तो एलिमनी का प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होता, एलिमनी टैक्सेबल नहीं होती, तो वही तो लिख रहे थे कि ये चारों कंडीशन है इसको छोड़कर। B payment are from spouse filing joint return. अब आप पता चले घर पे बैठ के ये, ये पढ़ने की कोशिश कर रहे हो तो स्टैंडर्ड सोल्यूशन है, ये जो सोल्यूशन है ये स्टैंडर्ड सोल्यूशन। अब इसको पढ़ो आप, अब इसको पढ़ोगे आप तो क्या निकलेगा मीनिंग? सेक्शन 215 allow deduction for alimony और सेपरेट मेंटेनेंस पेमेंट, सेक्शन 71। ये तो बेयर एक्ट की जो एक्ट होता है ना उसकी लैंग्वेज, आईआरएस के पब्लिकेशन से क्वेश्चंस हैं ये। Define alimony as a payment in cash, it is received under divorce और separate instrument, the instrument does not designated the payment as not included in the gross income. तो इससे कुछ नहीं होना, मेरे लेक्चर आपको काम आएँगे, मेरे ही लेक्चर से आपको अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करना पड़ेगा, अदरवाइज आप स्ट्रगल करेंगे।
चलिए ये क्वेश्चन तो थोड़े से टेक्निकल हैं, तो अभी हमारा पूरा प्रोविजन नहीं होता, बट आपको एक मैंने आज के लेक्चर में एक बात बता दी कि एक्सेप्ट वर्ड को पहचानना आपको सीखना पड़ेगा। एक्सेप्ट वर्ड के क्वेश्चंस आपको एटलीस्ट पंद्रह क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल जाएँगे, एटलीस्ट पंद्रह क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे थ्योरी क्वेश्चंस में। तो ये जो पॉइंट था ना जॉइंट रिटर्न वाला, ये the spouse must not file joint return with each other, यही पॉइंट के ऊपर हमने क्वेश्चंस को क्या किया है, डिस्कस किया। अब यहाँ पर आप, मैंने एक लिस्ट आपको दे दी है, पेमेंट not alimony और सेपरेट मेंटेनेंस, चाइल्ड सपोर्ट को कंसीडर नहीं किया जाएगा। अभी हमने पहले भी पढ़ लिया वो पे sir child support totally exempt होता है। नॉन कैश प्रॉपर्टी सेटलमेंट्स, अभी बताया, रोलेक्स की घड़ी का एग्जांपल दिया, हस्बैंड की घड़ी पसंद आ गई थी वाइफ को, उसने घड़ी उतार के दे दी, it will not be taxable. उसके बाद कम्युनिटी प्रॉपर्टी इनकम, ये बड़ा लाइन इंपॉर्टेंट है, किसको पता है कम्युनिटी प्रॉपर्टी इनकम का क्या मीनिंग होता है? नहीं तो एग्जाम में सर, एग्जाम में थ्योरी क्वेश्चन ज्यादा आते हैं या प्रैक्टिकल क्वेश्चन ज्यादा आते हैं? तो अगर इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर दूँ तो सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन थ्योरी के आएँगे, फोर्टी परसेंट न्यूमेरिकल। हाँ, सचिन ने बिल्कुल ठीक लिखा है फैमिली इनकम, ये कैसे तुमने लिख दिया? ज्वाइंट प्रॉपर्टी बोलते हैं फैमिली इनकम को। कम्युनिटी का मतलब गवर्नमेंट मत समझ लेना बेटा यहाँ पे, ये यही कंफ्यूजन हो जाता है। ये, ये अमेरिका है, कम्युनिटी प्रॉपर्टी का मतलब यहाँ पर आफ्टर मैरिज जो भी प्रॉपर्टी अर्न की जाती है दोनों के द्वारा, उसको यहाँ पर कम्युनिटी प्रॉपर्टी बोला जाता है। Payment that are your spouse, तो मैंने आगे डेफिनेशन समझाई गई है, मैं आगे की स्लाइड पे पहले इसको लेके जाता हूँ। What is community property, definition देखिए। The community property refer to US state level legal distinct that designated married individually, married individuals asset. क्या लिखा? Married individual assets. Any income and any real personal property acquired by either spouse during the marriage are considered community property and thus belong to both partner of the marriage. Under community property, spouse own and owe everything equally, everything equally, regardless of who earn or spend the income. Community property is also known as a marital property. तो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस अगर आ जाएँ तो सर मतलब आप ये कहना चाहते हो कि मैरिज के बाद अगर कोई प्रॉपर्टी भले ही हस्बैंड ने खरीदी हो मैरिज के बाद, उस प्रॉपर्टी को हम क्या मान लेंगे सर? यहाँ पर कम्युनिटी प्रॉपर्टी मान लेंगे। और लिख रहे हैं payment that are your spouse part of community property income. तो अगर कोई कम्युनिटी प्रॉपर्टी से रिलेटेड इनकम से कोई पेमेंट दिया जा रहा है, that will not consider as as alimony. Very technical part, इतना डिटेल था ये पॉइंट कि इसके लिए स्लाइड बनानी पड़ी। Payment to keep up the payer's property. अब सर एक हाउस है, दो हाउस है, सोचो हस्बैंड और वाइफ ने बोला कि यार अब तुम नीचे रहो मैं ऊपर रहूँगा, क्योंकि घर इतना बड़ा है, इतने हमको लग्जरी की आदत हो गई, अब भले डाइवोर्स हो रहा है तो क्या हुआ, घर तो नहीं छोड़ सकते, आप ऊपर के फ्लोर पे रहना मैं नीचे के फ्लोर पे रहूँगा। अब ऊपर के फ्लोर के लिए भी मेंटेनेंस लगने वाला है, तो बोले हाउस के मेंटेनेंस के लिए अगर कोई payment to keep up the payer's property, तो इसको भी Alimony Money कंसीडर नहीं किया जाएगा। प्रॉपर्टी को यूज कर रहे हैं उसको भी Alimony Money यूज नहीं, एलिमनी नहीं माना जाएगा। ये बहुत ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं इस बुक्स में। और लास्ट पॉइंट को हम डिस्कस कर चुके हैं। पेयर प्रॉपर्टी मतलब हस्बैंड की प्रॉपर्टी थी, उसने बोला कि भैया अब तो वाइफ से तलाक हो गया है, आप फर्स्ट फ्लोर पे रहो, हम सेकंड फ्लोर पे रहेंगे या हम ग्राउंड फ्लोर पे रहेंगे, व्हाटएवर द केस में भी। तो उस प्रॉपर्टी को टेक केयर करने के लिए मेंटेनेंस चार्जेस लगेंगे, that will not be part of alimony money. Ankur voluntarily payment मैंने बताया sir, there should be legal separate maintenance agreement होना चाहिए, then only it will be, तभी इसको क्या कंसीडर किया जाएगा, Alimony Money कंसीडर किया जाएगा। कम्युनिटी प्रॉपर्टी हम डिस्कस कर चुके हैं। ये पार्ट बहुत टेक्निकल है। अब वो असिस्टेंट ने जो बनाया है स्लाइड उसने थोड़ा ब्लैक कलर कर दिया, ठीक है आपको दिख रहा होगा। सो टैक्सेस एंड इंश्योरेंस के ऊपर बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोविजंस हैं, तो आप लोगों को समय दूँगा एक दो मिनट के लिए, पहले आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ लीजिए। मतलब ये इतना टेक्निकल है कि मेरे को बहुत सारी चीजें यहाँ पे बोलनी पड़ेंगी। ये अगली जो दो स्लाइड है, खत्म हो गया एलिमनी, दस स्लाइड के अंदर खत्म हो जाता है एक प्रोविजन, एक घंटा लग गया समझाने में, लेकिन ये लास्ट दो बहुत किलिंग है, रीड कीजिए एक बार।
टैक्सेस एंड इंश्योरेंस के लिए स्पेसिफिक क्लॉज दिया, ऊपर हेडिंग को जानबूझ के वाइट टैक्सेस एंड इंश्योरेंस किया गया। If required to pay all the real estate taxes और insurance on home held as a tenant in common, मतलब हस्बैंड और वाइफ एक हाउस में रहते थे एज ए टेनेंट, और हस्बैंड ने पूरे के पूरे उस हाउस का, रियल एस्टेट हाउस का टैक्स पेमेंट कर दिया और इंश्योरेंस का पेमेंट कर दिया। अमेरिका में होता है, इंश्योरेंस की पेमेंट करनी पड़ती है, तो उन्होंने क्लॉज डाल दिया यहाँ पे, tax payer can deduct one half of this payment as alimony. बताइए पूरे की डिडक्शन को एज ए एलिमनी क्यों नहीं माना जा रहा? लॉजिक बताइए क्या हो सकता है? हम्म, what is the reason behind behind that? हम्म, क्या रीजन है कि सर पूरे की डिडक्शन? ऑब्वियस सी बात है सर, वाइफ और हस्बैंड दोनों ही यूज कर रहे थे, तो भैया उसका पेमेंट हस्बैंड कर रहा है ना, देखा जाए तो कॉमन है, वो दोनों रहते हैं तो दोनों को पेमेंट करना चाहिए। पर जब हस्बैंड पूरा पेमेंट कर रहा है तो उन्होंने क्या बोल दिया कि बोले आधे पेमेंट को हम एलिमनी मान लेंगे, तो एलिमनी जो पेमेंट कर रहे हैं वो उसका पूरे की डिडक्शन मत दे देना, ये हाफ, वन हाफ को ध्यान रखना, वन हाफ पोर्शन की आपको क्या मिल जाएगी, डिडक्शंस मिल जाएगी। The spouse must report one half of these payment as alimony, और जो रिसीव कर रहा है वो उसको इनकम मान लेंगे। और इसको आइटमाइज के रूप में भी क्या कर सकते हैं, वन हाफ के रूप में deduction. If the tax payer and his her spouse itemize deduction, तो यहाँ पे एक वर्ड मेंशन किया गया है कि केवल आप स्टेट टैक्स की, अब सर रूल है तो रूल है, पढ़ना पड़ेगा। स्टेट टैक्स जो पे किया, रियल एस्टेट टैक्स, उसको, उसका आधा आप आइटमाइज ले सकते हो, होम इंश्योरेंस की आइटमाइज नहीं मिलेगी। अभी आइटमाइज की जब लिस्ट पढ़ेंगे तो उसमें, तो मैंने एक एग्जांपल दिया मिस्टर वासु कि एक हस्बैंड और वाइफ अमेरिका में किसी कॉलोनी का नाम तो मुझे नहीं पता, किसी जगह रहते हैं, वहाँ पे वो एज ए टेनेंट रहते हैं। लेट से फोर्टी थाउजेंड डॉलर उनका ईयरली, मैं लग्जरी मकान की बात कर ले रहा हूँ, है ना, फोर्टी थाउजेंड डॉलर बहुत बड़ी रकम होती है। वो ईयरली कोई रियल एस्टेट टैक्स या टेन थाउजेंड डॉलर या five thousand dollar whatever amount वो पे करते हैं। अगर हस्बैंड ने अकेले पेमेंट किया है, हस्बैंड ने अकेले, तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड वो जो पेमेंट किया ना रियल एस्टेट टैक्स, उसको एलिमनी माना जाएगा। और अब एक तीसरा पॉइंट और के लेंगे, if home held as a tenant by entirety और जॉइंट टेनेंट्स, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड है।
कितनों को पता ये लाइन ही बड़ी कंफ्यूजिंग लगेगी आपको। If the home is held as a tenant by the entirety और joint tenants, none of the payment for taxes और insurance are alimony. Very very important. मतलब वो ये बोलना चाहते हैं कि किसी हाउस में आपका जो, आपका जो पार्टिसिपेशन था वो एज ए इंटायरिटी और जॉइंट टेनेंट्स था। मतलब वो ये कहना चाहते हैं कि एक क्लॉज है, लीगल टर्मिनोलॉजी है ये, कि एक बहुत बड़ा घर है और जब हस्बैंड और वाइफ उस घर में किराए पर रहने जाते हैं तो वहाँ का जो लैंडलॉर्ड है ना, वो बोलता है कि भैया मैं अकेले हस्बैंड को भी मकान नहीं दे रहा हूँ और अकेले वाइफ को भी नहीं दे रहा, मैं दोनों को दे रहा हूँ। इसलिए वहाँ पर एक वर्ड लिखा है इंटायरिटी और जॉइंट टेनेंट्स। अगर यहाँ पर ऐसी सिचुएशन होती है कि उसमें दोनों का ही हिस्सा है, दोनों ही वो टेनेंट्स हैं और जॉइंट टेनेंट्स हैं, तो जो भी पेमेंट किया जाएगा उसको एलिमनी नहीं माना जाएगा, अगर इस प्रकार का एक लीगल एग्रीमेंट करवा लिया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इस लाइन को अच्छे से समझ लेना। मैंने क्या एग्जांपल दिया, एक कॉमन ऑनरशिप और एंटायरिटी ऑनरशिप में डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा। जैसे एक बड़ा सा घर है, हाउस में 60% हिस्सा हस्बैंड का है, 40% इसका, तो इसको कॉमन बोलते हैं। लेकिन अगर एंटायरिटी मतलब दोनों का ही है, वो दोनों का आधा आधा नहीं है, दोनों का है, मतलब एक बोले भैया मैं हिस्सा छोड़ रहा हूँ, नहीं आप दोनों को, दोनों ही इसके क्या है, ऑनर हैं, दोनों ही उसके टेन, टेन, टेनेंसी राइट्स को होल्ड करते हैं। तो अगर कोई भी पेमेंट किया जाएगा उसको यहाँ पर एज Alimony Money नहीं माना जाता। तो ये वर्ड हाईलाइट कर लेना, एंटायरिटी और joint tenants, none of the payments of the tax और इंश्योरेंस आर एलिमनी, तो यहाँ पर इसको कंसीडर नहीं किया जाता। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लॉज है, इसलिए इस वर्ड के ऊपर मैं बार-बार फोकस कर रहा हूँ, एंटायरिटी। मॉर्गेज पेमेंट अलग कॉन्सेप्ट है, तो ध्यान रखिए एग्जाम में ऊपर रियल एस्टेट टैक्स और इंश्योरेंस वर्ड के ऊपर फोकस था, यहाँ अलग कॉन्सेप्ट है। Mortgage payments, if the if required to pay all the mortgage payments on a jointly owned home and the payment otherwise equally as a qualified taxpayer can deduct one half the, the payment as alimony. तो वो बोलना चाहते हैं कि मॉर्गेज पेमेंट में प्रिंसिपल और इंटरेस्ट का अगर पेमेंट हस्बैंड के द्वारा किया जाता है पूरा का पूरा, मैंने एग्जांपल में हस्बैंड ले लिया, वाइफ भी अकेले कर सकती है, तो अगर एक पर्सन पूरा पेमेंट कर रहा है तो वो वन हाफ पर्सन पोर्शन को एज ए एलिमनी मान सकता है, और जो रिसीव कर रहा है उसके लिए क्या हो जाएगी, एज ए एलिमनी इनकम हो जाएगी। बस इतना ही टेक्निकल पॉइंट्स को हमने बहुत सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में समझाने की कोशिश की। मतलब इतने एडवांस लेवल पर चले जाते हैं वो इस पॉइंट के ऊपर, मॉर्गेज पेमेंट के ऊपर। मॉर्गेज पेमेंट के ऊपर अच्छे खासे क्वेश्चंस आपको करने को मिलेंगे आने वाले समय में।
हाँ ज्योति सिंह आप सही लिख रहे हैं, jointly they pay their rent 50-50%। अब ज्योति आपको थोड़ा ज्यादा नॉलेज होगा, यूएसए में है कि रेंटल किस प्रकार से एग्रीमेंट होते हैं, बट मैंने आपको एक एग्जांपल लीगल टर्मिनोलॉजी के अकॉर्डिंग बताया है। सो, ये कॉन्सेप्ट था एलिमनी का। सर अब कुछ जो तीन चार क्वेश्चंस बचे थे उसमें से कुछ ट्राई करते वो अच्छे क्वेश्चंस मैंने डाले हुए हैं। लेट्स आप कुछ सॉल्व कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं, जो प्रोविजन हमने पढ़ा उसके बेसिस पे क्वेश्चन थे। चलिए क्वेश्चन आपके सामने मोबाइल में हो सकता है आपको स्क्रीन छोटी दिख रही है, देखिए बड़े ध्यान से पढ़िए। जोए डाइवोर्स इन 2018, तो ध्यान रखिए एग्जाम में ये 2018 और 19 वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। तो यहाँ पे 18 देते आपके दिमाग में सांस आ जानी चाहिए कि सर जीरो आंसर नहीं हो सकता इसमें, वो जीरो है भी नहीं ऑप्शन में। As per the divorce decree, Joy made the following payment to the Renee, entire mortgage payment on house jointly owned, entire, अभी मॉर्गेज पढ़ के आ रहे हैं हम। ट्यूटर ट्यूशन फीस 2800, child support, life insurance premium policy owned by the Renee. खत्म हो गया क्वेश्चन, तो आंसर ही आ गया सर। अब तो नॉकआउट पंच खेलना है। सचिन तुम्हारे आंसर बहुत हद तक सही हो रहे हैं, पहले ले पढ़े हो क्या तुम यार? पहले तो एकदम गलत दिया था, लेकिन अब आंसर तुम्हारे सही हो रहे हैं, तुम्हारा आंसर सही है। अंकुर तुम्हारा भी सही है, कीर्ति गुप्ता भी सही है। बाकी क्या सोच रहे हैं sir? Govinda Joshi check again. हमने अभी पढ़ा मॉर्गेज रेंट अगर इंटायरली हस्बैंड के द्वारा पे किया जाता है तो बस इतना ही बोलना काफी था मेरे लिए। सर ये दोनों तो होंगे नहीं, ट्यूशन फॉर देयर चाइल्ड, क्या ये एज ए एग्रीमेंट है क्या सर? ये तो हो नहीं सकता, चाइल्ड सपोर्ट हो नहीं सकता, तो अब ये दोनों में गेम है सर। तो कुछ एग्जाम में कॉमन सेंस लगाना है। Life insurance premium the policy owned by the Renee, वासु 5400 किस हिसाब से आंसर दे दिया बेटा अपन ने? क्यों ये जो मॉर्गेज पेमेंट अभी प्रोविजन पढ़ाया वो नहीं आएगा 50 परसेंट उसका? तो सर 9600 का 50 परसेंट हो गया 4800 और 5400 अभी तो पढ़ाया मैंने कि मॉर्गेज पेमेंट किया जाता है तो उसका 50 परसेंट क्या है एज ए अलमनी माना जाएगा। तो 9600 का 50 50 परसेंट हो गया 4800 और लाइफ इंश्योरेंस ये तो 4800 प्लस 5400 कितना होता है? 10200 बस प्रोविजन खत्म। कहाँ इतनी कंफ्यूजन कहाँ है? 10200 बस इस क्वेश्चन का आंसर जो भी गलत देगा उसको बहुत काम करने की ज़रूरत है अपने ऊपर। मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन का आंसर किसी भी स्टूडेंट का गलत नहीं होना चाहिए, ये मेरा मानना है। और सच बताऊँ तो इस क्वेश्चन को है ना, पूरा पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, सच बता रहा हूँ। अरे सर 2018 चीख चीख के कह रहे थे आप, टोल्ड सुसेन डाइवोर्स 21, 21 में काम ही खत्म हो गया सर, सोचना ही नहीं है। एग्जाम में समय की पाबंदी है तो अपने प्रोविजन इतने क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए कि 2018 सर ने समझाया था कि 2018 के पहले जब शुरुआती लाइन में उसने बोल दिया टोल्ड सुसेन डाइवोर्स सितंबर, तो फालतू बकवास क्यों पढ़े सर, कुछ जरूरत ही नहीं थी पढ़ने की उस क्वेश्चन, जरूरत ही नहीं थी। तो ये थे आपके अलमनी। तो इसी तरीके से हमारी कॉन्सेप्चुअल सीरीज चलते जा रही है, ये आपके बड़े काम आएगी। जब ये बहुत सारी इकट्ठी हो जाएगी ना तब आपको रियलाइज होगा अरे वाह यार सर, ये रिकॉर्डिंग क्लासेस हमारे को पास कराने में कितनी हेल्प करेगी, क्योंकि इस प्रकार का इनिशिएटिव लेने के लिए एक एक चीज बनानी पड़ती है, लेकिन ये आपको बहुत काम आने वाली है। तो हम जितने भी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स हैं और आने वाले समय में तो एक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स को मतलब जो भी complicated topics like capital gain, S corporation, C corporation, उसके सारे क्वेश्चंस ही क्लास में हम करवा देंगे आपको। मतलब आपको पास होने के लिए सिर्फ लेक्चर को सुनना है और एक एवरेज लेवल की इंग्लिश होना बहुत जरूरी है। एवरेज लेवल की, सुपर डुपर स्टार इंग्लिश वाली नहीं कि आप कोई इलोन मस्क जैसी इंग्लिश बोलना शुरू कर दो, बोलना तो है ही नहीं। लेकिन एक चीज है, you should have good interpretation skill. जो भी आप यहाँ लर्न करते हैं उसको अप्लाई करने के लिए आपको इंटरप्रिटेशन बढ़ाना पड़ेगा, जिसको मैं बोलता हूँ रीड बिटवीन द लाइन, लाइनों के बीच में क्या लिखा है उसको अंडरस्टैंड करना। So that's all for this weekend. हम नेक्स्ट वीकेंड के ऊपर एक बहुत अच्छे और टफ टॉपिक फाइका टैक्स, उसको डेफिनेटली आप अटेंड करें लाइव क्लास में। फाइका टैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सीपीए के एग्जाम में सिमुलेशंस आता है उसके ऊपर।
हाँ, मॉर्गेज पेमेंट मतलब इंटरेस्ट और प्रिंसिपल। यहाँ पे हमने मॉर्गेज पेमेंट में जो बात करी है वो इंटरेस्ट और प्रिंसिपल के रिस्पेक्ट में पड़ी थी। तो ऐसे कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स की आपकी सीरीज चल रही है। जो स्टूडेंट नए न्यूली ज्वाइन किए हैं उनको एक वीडियो में शेयर करूँगा किस तरीके से आपको पढ़ना है, और आपके एलएमएस जो है एक्टिवेट हो जाएँगे। आपको एक नंबर दिया, उस पर आपको व्हाट्सएप करना है। ओके जी, चलिए मिलते हैं आपसे नाइट में। मिस्टर केशव, आप व्हाट्सएप नंबर पे आप शेयर कर दो, कल आप आए नहीं थे, मोबाइल नंबर और वो मेल कर देना, मैं आपको नंबर दे दूँगा।